भाई लोग, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं स्पेशल प्रोग्राम के लिए माइक के बारे में कि आखिरकार में कौन सा माइक हमें प्रोग्राम में लगाना चाहिए जिससे कि अच्छे से अच्छे क्वालिटी हमें अपने प्रोग्राम से मिल सके। जैसा कि आप सभी को पता होगा कि बहुत सारा माइक होता है जिससे कि dholak पे लगाने से ना ही उसका dholak का ट्रेबल अच्छा आता है, ना ही उसका बेस अच्छा आता है dholak का। तो इस प्रकार से प्रॉब्लम होता है। और जो भाई लोग नहीं जानते, जो इस क्षेत्र में नए हैं, जैसे मैंने भी पहले लिया था फ्रेंड, जैसे मैं पहले लिया था कि मैं सोच रहा था कि आहूजा का माइक अच्छा होता है, तो मैंने आहूजा का ही एक ही मॉडल का बहुत सारा माइक ले आया और सबको लगा दिया, तो उतना अच्छा रिजल्ट नहीं मिलता था। अलग अलग मॉडल का आपको माइक लेना है। आहूजा का ले रहे हैं तो कोई दिक्कत नहीं, आहूजा का बेस्ट माइक होता है। तो आपको अलग अलग मॉडल का माइक लेना है। वही आपको आज मैं मॉडल नंबर के बारे में बताने वाला हूँ और साथ ही साथ कितना प्राइस लगने वाला है कौन से माइक का, वो भी आपको बताने वाला हूँ। तो आप लोग वीडियो को शुरू से अंत तक देखिए। वीडियो अच्छे लगे तो लाइक कीजिए। चैनल पर नए हैं, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट ज़रूर कीजिए। तो फ्रेंड चलिए बिना लेट किए हम वीडियो में आगे बढ़ते हैं। तो फ्रेंड सबसे पहले हम बात करेंगे यहाँ dholak के माइक के बारे में। तो dholak में सबसे पहले हम बैस के बारे में बात करते हैं, उसके बाद बात करेंगे हम ट्रेबल के बारे में। तो बैस के लिए मैं यहाँ आपको तीन माइक सजेस्ट करने वाला हूँ, तो आप लोग वीडियो को देखते रहिए। सबसे पहला जो माइक है फ्रेंड वो है आहूजा कंपनी का audio ninety eight X L R. Friend आप इसे बैस में यूज कर सकते हैं। इसका फ्रीक्वेंसी रेंज आप यहाँ देख पा रहे हैं पचास से लेकर पंद्रह हज़ार हर्ट्ज तक। हालांकि यदि आप इससे भी टॉप लेना चाहते हैं, यानी कि ज़्यादा बजट लगाना चाहते हैं दो हज़ार, पच्चीस सौ, तीन हज़ार एक माइक के पीछे, तो आपको इससे भी अच्छा माइक मिल जाएगा। इस माइक को आप सिर्फ dholak में ही नहीं, ये इसे आप वोकल के लिए भी यूज कर सकते हैं। ऑलराउंडर माइक है फ्रेंड। और बात करें इसके प्राइस की, तो इसका प्राइस आपको लगने वाला है ग्यारह सौ पचास रुपया, जो कि हमारे मार्केट का प्राइस है। आपके मार्केट में भी बस इतना ही होगा, कुछ अंतर हो सकता है। अगला जो माइक है फ्रेंड वो है audio ninety nine X L R. जैसा कि आप यहाँ देख पा रहे हैं, इसका फ्रीक्वेंसी रेंज है पचास से लेकर पंद्रह हज़ार हर्ट्ज तक। दोनों का फ्रीक्वेंसी रेंज सेम है। और बात करें इसके प्राइस की, तो फ्रेंड प्राइस आप यहाँ देख पा रहे हैं यानी कि बारह सौ। फ्रेंड ये जो audio ninety eight X L R है उससे थोड़ा सा महंगा आपको ये वाला माइक मिल सकता है। इन दोनों माइक को आप वोकल या फिर dholak के लिए, बेस के लिए लगा सकते हैं फ्रेंड। बात करें अगला माइक फ्रेंड बेस के लिए, तो अगला माइक एक है जो कि सबसे कम दाम में आपको मिल जाता है, बीटा फिफ्टी एट ए। फ्रेंड ये dholak में बहुत सारे भाई लोग यूज करते हैं, जो कि आप सभी को पता ही होगा। और ये कम दाम में मिल जाता है। प्राइस आप यहाँ स्क्रीन पे देख पा रहे हैं। ये माइक आपको चार सौ के अंदर ही मिल जाएगा एक पीस। अब बात करते हैं फ्रेंड dholak के चाटी के लिए, यानी कि dholak के ट्रेबल के लिए। तो ट्रेबल के लिए मैं यहाँ आपको दो माइक सजेस्ट करने वाला हूँ। सबसे पहला माइक आप यहाँ देख पा रहे हैं audio sixty five X L R. Treble के लिए जो अधिकतर भाई लोग यूज करते हैं इसी वाले माइक को यूज करते हैं dholak के चाटी में। और बात करें फ्रेंड इसके फ्रीक्वेंसी रेंज, तो इसका फ्रीक्वेंसी रेंज होता है सौ से लेकर दस हज़ार हर्ट्ज तक। यानी कि फ्रेंड वो जो आपने दोनों तीनों माइक जो भी देखा उसका फ्रीक्वेंसी रेंज था पचास हर्ट्ज से, उसमें ज़्यादा बेस आता है, इसलिए उसे dholak के लिए यानी बेस के लिए बोले थे। और ये जो है इसमें ज़्यादा ट्रेबल आपको मिलने वाला है, इसका फ्रीक्वेंसी रेंज शुरू होता है सौ से। तो फ्रेंड इस माइक को आप अपने dholak के चाटी के लिए यूज कर सकते हैं, काफ़ी अच्छा रिजल्ट आपको इस माइक से सुनने को मिलेगा। बात करें इसके प्राइस की, तो ये माइक आपको लगभग लगभग आठ सौ के अंदर मिल जाएगा फ्रेंड, कुछ कम में ही मिल जाएगा ये वाला माइक। आगे बात करें फ्रेंड ट्रेबल के लिए एक और माइक, तो एक और माइक है यहाँ fifty nine X L R, जो आप यहाँ देख पा रहे हैं मॉडल नंबर इसका। इसे भी आप ट्रेबल के लिए यूज कर सकते हैं, इसका भी फ्रीक्वेंसी रेंज सेम है सिक्सटी फाइव के जैसा। और बात करें इसके प्राइस की, तो इसका प्राइस थोड़ा सा आपको सिक्सटी फाइव से ज़्यादा लग सकता है। तो फ्रेंड अब हम बात करते हैं वोकल के लिए यानी सिंगर के लिए माइक, यानी कि जो गाएंगे उसके लिए माइक। तो उसके लिए माइक है यहाँ एक ए डी एम तीन सौ ग्यारह। फ्रेंड ये वाइट कलर का जैसा आप यहाँ देख पा रहे हैं, बहुत ही अच्छा माइक, इसका लुक बहुत ही अच्छा है। और बात करें फ्रेंड इसके फ्रीक्वेंसी रेंज की, तो इसका फ्रीक्वेंसी रेंज भी सेम मिलता है पचास से लेकर पंद्रह हज़ार हर्ट्ज तक, जैसा कि आपको अट्ठानवे और निन्यानवे का मिल रहा था। तो फ्रेंड दोनों का दोनों वो माइक और ये एक तीन तीनों माइक को आप किसी भी जगह लगा दीजिए, या तो बेस में या फिर वोकल के लिए, काफ़ी अच्छा रिजल्ट आपको निकाल के दे देता है। तो आप वोकल के लिए इस माइक को ले सकते हैं या फिर आप अट्ठानवे या निन्यानवे को भी ले सकते हैं। बात करें इस वाले माइक के प्राइस के बारे में, तो इसका प्राइस आपको लगभग साढ़े तेरह सौ के आसपास देखने को मिलेगा। तो फ्रेंड ये था कुछ अच्छा माइक जो कि ahuja के तरफ से है कम बजट में, जिससे कि आप अच्छा खासा प्रोग्राम करवा सकते हैं। बाकी बात इससे भी यदि आप महंगा लेना चाहते हैं तो आप ahuja का ही ले सकते हैं या किसी और का भी ले सकते हैं। बहुत सारा महंगा माइक आता है जिसका जिसका कि प्राइस आपको एक माइक का लगभग पच्चीस सौ से तीन हज़ार के आसपास पड़ेगा। तो इससे भी शानदार क्वालिटी आपको उसमें सुनने को मिलेगा। लेकिन जो हम लोग यूज करते हैं फिलहाल में फिलहाल में यही सब माइक यूज करते हैं। अब आप कौन से कंपनी का माइक यूज करते हैं और किस जगह पे किस माइक को लगाते हैं, आप कमेंट करके ज़रूर बताइए और रिजल्ट कैसा मिलता है वो भी ज़रूर बताइए। तो चलिए फ्रेंड आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं फिर किसी अगले नए वीडियो में।